हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत आपका एक बार फिर से Goodwill Educare के यूट्यूब चैनल पे। उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। ठीक है, आप देख सकते हैं पीछे आज रेशियो का पार्ट थर्ड होने वाला है। ऑलरेडी दो पार्ट हम लोग देख चुके हैं इसके पहले, ठीक है, जहां पे हम लोग एबीसीडी लगाए थे और कुछ वर्ड प्रॉब्लम भी लगाए थे, और साथ में हम आपको ना आखिरी में जाते जाते एक एज का क्वेश्चन होमवर्क भी दिए थे। ठीक है, और ये भी बताए थे कि जो एज का क्वेश्चन हम आपको दिए थे, कहीं ना कहीं इसके पहले जो चार पांच सवाल हुआ था, मतलब एज के जस्ट पहले जो चार पांच सवाल इनकम एक्सपेंडिचर से रिलेटेड क्वेश्चन था, कहीं ना कहीं उसी कॉन्सेप्ट से एज के मैक्सिमम क्वेश्चन लग जाते हैं। ठीक है, तो देरी ना करते हुए डायरेक्ट आज के सेशन को शुरू करते हैं, आ, क्योंकि इसके बाद आपको ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी देखना है, तो चीज़ों को जल्दी जल्दी क्लियर करना होगा तभी आप देख पाएंगे, क्योंकि एग्जाम का समय धीरे धीरे काफ़ी नज़दीक आता जा रहा, बहुत कम समय आपके पास बचे हैं, पढ़ना ढेर सारा है। तो आपको क्या करना है, एक दिन में ज़्यादा पढ़ना है, इधर उधर की बातों में नहीं पढ़ना है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। जो सवाल <clears throat> आखिरी में होमवर्क था वहीं से शुरू करते हैं। ठीक है, चलिए चलिए लीजिए, पहला सवाल आ गया। ये कह दीजिए कि आज का पहला, या फिर ये भी कह लीजिए कि कल का आखिरी। ठीक है, क्या कह रहा है, six years ago the ratio of the ages of A and B was two is to three, today the sum of their ages. अच्छा नहीं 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 नहीं, थोड़ा सा डिफरेंस है भाई, थोड़ा सा चेंज है ये क्वेश्चन में। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। Six years ago the ratio of the ages of A and B was two is to three, today the sum of their ages is 72 years, then find the ratio of their present age. ये जो रेशियो दिया गया है ना आपके सामने, ये जो रेशियो दिया गया है ये एक्चुअल में आज का नहीं है, ये कब का है, छह साल पहले का है।
अच्छा टुडे आज के डेट में उनका सम क्या है? आप कहेंगे जी बहत्तर साल। तो यहाँ पे तो ना, यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत है। दिक्कत क्या है कि ये जो एज दिया गया है और जो रेशियो दिया गया है दोनों अलग अलग समय का है। जब तक दोनों एक समय के नहीं होंगे तब तक आप बंटवारा या तोड़फोड़ आप कुछ भी नहीं मचा सकते हैं। बात समझ में आ रही? तो कुल मिला के आपको ना सबसे पहले दोनों को एक समय पे लाना होगा। अगर रेशियो छह साल पहले का है तो एज को छह साल पहले ले जाइए, या फिर एज, ये एज जो आज का है तो रेशियो भी आज के चक्कर में पड़िए पहले। जब तक नहीं करेंगे तब तक होगा नहीं। तो एक बड़ा छोटा सा चीज हम आपसे पूछना चाहते हैं। मान लीजिए कि ए और बी, ए और बी दोनों आज 20 साल के हैं, प्रेजेंट एज, ये प्रेजेंट एज की बात कर रहे हैं, आज दोनों 20 साल के हैं। अगर हम आपसे पूछें कि after five years, after five years ये दोनों कितने के होंगे आफ्टर फाइव इयर्स, तो बहुत सारे लोगों को ना पहली बार में लगेगा कि भाई आज 20 साल के हैं तो पांच साल के बाद 25 साल के होंगे, लेकिन ऐसा नहीं होगा। पांच साल के बाद हम कहेंगे कि ये वाले भाई साहब भी पांच साल बढ़ेंगे और ये वाले भाई साहब भी पांच साल बढ़ेंगे, तो ओवरऑल जो एज है दस साल से बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा? ओवरऑल जो एज है वो दस साल से बढ़ जाएगा। इसका मतलब आज के डेट में जो टोटल एज होगा वो तीस साल होगा। बात समझ में आ गई क्या? अच्छा, यही चीज हम ये पूछे होते आपसे कि फाइव इयर्स अगो, पांच साल पहले ये लोग कितने के थे, तो आपको पता लग जाएगा जी पांच साल पहले ये भी पांच वर्ष छोटा होगा, ये भी पांच वर्ष छोटा होगा, और ओवरऑल जो टोटल एज है वो दस वर्ष कम होगा, और दस वर्ष कम कहने का मतलब कि जी दस साल हो जाएगा। ये बात सबके समझ में आ रही? तो कहीं ना कहीं यही कॉन्सेप्ट आपको यहां भी लगाना है। देखिए क्या कह रहा है कि छह साल पहले, छह साल पहले, six years ago, six years ago क्या था? टू एंड थ्री। अच्छा, आज के डेट में, आज के डेट में क्या है? तो आज के डेट में ये लोग सेवेंटी टू इयर्स के हैं। तो हम आपसे बड़ा छोटा सा चीज पूछना चाहते हैं कि आप खुद बताइए दोनों में से किसको किसी दूसरे के अकॉर्डिंग आप बदल सकते हैं? क्या आप इस रेशियो को आज, आज तक खींच के ला सकते हैं? आप कहेंगे नहीं, लेकिन इस बहत्तर को ना आप खींच के छह साल पहले ले जा सकते हैं। बात समझ में आ रही? तो जब ए और बी, ए और बी ये दोनों मिलके बहत्तर साल के हैं आज, इसका मतलब छह साल पहले दोनों छह छह साल छोटा रहा होगा, और दोनों छह छह साल छोटा रहा मतलब टोटल एज बारह साल से छोटा होगा, और बारह साल से छोटा कहने का मतलब कि यहां पे जो एज होगा क्या वो सिक्सटी इयर्स होगा कि नहीं होगा? होगा ना, सिक्सटी इयर्स होगा। इतनी सी बात समझ में आ गई। अच्छा, सिक्सटी इयर्स हो गया तो इससे क्या होगा कि अब दोनों का एज पता लग सकता है। अब दोनों का एज पता लग सकता है कैसे? आप देखिए दो और तीन पांच, ठीक है। आप कहेंगे जी पांच की वैल्यू साठ है तो एक की वैल्यू आप कह सकते हैं बारह, अगर ए चाहिए तो दो चाहिए और दो बराबर कितना हो जाएगा चौबीस, अगर बी चाहिए तो तीन चाहिए, तीन बराबर कितना हो जाएगा जी छत्तीस। ये आपको पता चल चुका है। क्या पता चल चुका है? तो ए और बी का एज, कब का एज? छह साल पहले का एज, छह साल पहले ये लोग चौबीस और छत्तीस के थे। तो अगर ए और बी के बारे में सोचा जाए कि आज कितने के, तो ये चौबीस वाला जो है ना आज तीस का हो जाएगा और ये जो छत्तीस वाला है वो आज बयालीस का हो जाएगा। रेशियो देखना है, छह से काट दीजिए पांच बार में, छह से काट दीजिए सात बार में, तो जो इनका आज का रेशियो होगा वो कितना होगा जी, पांच और सात। क्लियर है ये चीज? क्लियर है? थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन था, ऐसा भी नहीं कि बहुत ज्यादा मुश्किल था, लेकिन चीजों को आपको ना सोचना था यहाँ पे थोड़ा सा ना, एकदम डिफरेंट क्वेश्चन था, नया क्वेश्चन था, एकदम फ्रेश। ठीक है, देख लीजिए। सबसे पहला काम हम क्या किए कि रेशियो और जो टोटल एज दिया गया है उन दोनों को एक समय पे हम खींच के लाएं। क्यों? क्योंकि रेशियो कुछ समय पहले का था और एज आज का है, दोनों अलग-अलग समय का है। तो इस केस में हम क्या कर सकते हैं, हम कटाई छटाई बंटवारा ये सब हम नहीं कर सकते, हम तभी कर पाएंगे जब तक दोनों एक समय के ना हो। तो हम क्या किए, इस बहत्तर को ना हम खींच के उस समय ले गए जब का रेशियो दिया हुआ था। रेशियो कब का था? छह साल पहले का। तो छह साल पहले ये लोग कितने साल के होंगे अगर आज बहत्तर के हैं तो पता लगेगा जी साठ साल के। तो इस साठ को दो तीन में तोड़ दिए तो आपको पता लगा एक जो है वो चौबीस का और दूसरा पता लग गया जी छत्तीस का। ठीक है, अब आपसे पूछ क्या रहा था, पूछ रहा था find the ratio of their present ages, मतलब आज, आज उनका रेशियो कितना होगा। ये जो आया है आपको पता है कि छह साल पहले का आया है, तो आज के डेट में चौबीस वाला तीस का और छत्तीस वाला बयालीस का, काट दीजिए पांच और सात आंसर आ जाएगा। ठीक है जी, चलिए ठीक है, तो अगला सवाल देखते हैं जल्दी से। अगला सवाल देखिए, यहाँ पे तीन लोग हो गए हैं, टेंशन नहीं लेना है, दो लोग हों या तीन लोग हों, मेथड आपका वही रहेगा, सवाल बदलेगा हम नहीं बदलेंगे। देखिए मेथड वही रहना है आपका। Eight years ago the sum of the ages of A, B and C was forty years. ठीक है, the ratio of their present age nine, eight and five, sorry nine is to eight is to fifteen, then five, uh, what will be the ratio of their ages after eight years from now. बड़ा बेहतरीन सवाल, एक ही सवाल में देखिए ना इतना कुछ आपसे पूछ दिया गया है ना कि बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज होंगे, हो जाएंगे ये चीज देख के। सुन लीजिए हमारी बात को, क्या कह रहा है, आठ साल पहले, आठ साल पहले कितने के थे जी ये लोग? आठ साल पहले ये लोग थे चालीस साल के, तीनों मिल के चालीस साल के थे। ठीक है, रेशियो ये कब का दिया है? रेशियो जो दिया है ना आज का दिया है, तो इस एज को भी हमको खींच के आज तक लाना होगा। ठीक है।
आठ साल पहले ये लोग चालीस के थे, आठ साल पहले ये लोग चालीस के थे, तीन लोग हैं, तीनों लोग आठ आठ बड़े होंगे, इसका मतलब कि चौबीस साल। और आज के डेट में ये लोग कितने साल के होंगे? आप कहेंगे जी आज के डेट में ये लोग चौसठ साल के होंगे। और इनका रेशियो क्या दिया है? नाइन, एट एंड फिफ्टीन। तोड़ दीजिए इसको, नौ और आठ सत्रह और पंद्रह बत्तीस। जी थर्टी टू की वैल्यू जो है वो सिक्सटी फोर है। क्या एक बराबर दो होगा? आप कहेंगे जी होगा। अगर ए चाहिए तो नौ चाहिए, नौ बराबर कितना हो जाएगा? आप कहेंगे एटीन। बी चाहिए तो आठ चाहिए, आठ बराबर कितना हो जाएगा जी? सिक्सटीन। सी चाहिए तो पंद्रह चाहिए, पंद्रह बराबर कितना हो जाएगा जी? तीस। आज के डेट में ये लोग कितने साल के हैं पता लग चुका है। आज के डेट में ए, बी और सी कितने कितने साल के हैं जी? ए है अठारह का, अच्छा जी, बी कितने का? सोलह का, और सी कितने का? तीस का। आज के डेट में अठारह, सोलह और तीस साल के हैं ये सब। लेकिन यहाँ पे आंसर तक अभी भी आप पहुंचे नहीं हैं। आपको करना क्या है, आपसे पूछा गया है उनका रेशियो कब, एट इयर्स फ्रॉम नाउ, आज से आठ साल बाद। तो आज से आठ साल बाद ये, ये भाई साहब जो होंगे वो छब्बीस के हो जाएंगे, ये भाई साहब जो होंगे वो चौबीस के होंगे, और ये भाई साहब अड़तीस के हो जाएंगे। ये दो के अलावा किसी से कट नहीं रहा है भैया। ये तेरह बनेगा, ये बारह बनेगा और ये उन्नीस बनेगा। तो जो एक्चुअल आंसर आएगा आपका तेरह, बारह और उन्नीस, कहाँ पे दिख रहा है जी? ऑप्शन नंबर थर्ड। क्लियर है? ठीक है, दो सवाल सेम टू सेम देख लिए, आपको समझ में आ गया होगा कि रेशियो और जो टोटल एज ये दिया हुआ है ये किसी, किसी, किसी एक ही समय का होना चाहिए। अगर अलग-अलग समय का होगा तो आप नहीं सोल्व कर पाएंगे। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, जो टोटल एज दिया हुआ है उसको खींच के आप उस समय तक पहुंचा दीजिए जब का रेशियो दिया हुआ है, खींच के पहुंचा दीजिए, सवाल आसानी से सोल्व हो जाएगा। ठीक है भाई, ठीक है, तो चलिए अगला सवाल देखिए। देखिए इसको भी देखिए और करिए, रुक जा, देखिए क्या कह रहा है। The ratio of present ages of father and son is two is to one. Uh, if the sum of their present age is 78, then after how many years will the ratio of their ages will be three is to five? ठीक है भैया, ठीक है। सवाल ये कह रहा है, यहाँ पे ना आपको ज्यादा मेहनत भी नहीं करना है। देखिए ये प्रेजेंट एज भी दिया है, रेशियो और टोटल, मतलब टोटल और रेशियो दोनों कहीं ना कहीं प्रेजेंट ही है। तो आप सिंपल पहले तोड़ दीजिए। हम फादर और सन के बारे में पहले इंफॉर्मेशन ले ले। दो और एक तीन, क्या तीन की वैल्यू 78, तो एक तीन की वैल्यू 78 तो एक की वैल्यू आप 26 कह सकते हैं, कहेंगे जी एक की वैल्यू 26। अगर पिताजी की बात की जाए तो पिताजी तो दो यूनिट है, इसका मतलब कि बावन साल के। अच्छा पुत्र जो है ना वो कितने का है जी, एक, एक का तो वैल्यू 26 ही है। तो कहीं ना कहीं पिता और पुत्र का उम्र पता लग गया, लेकिन अभी आंसर तक पहुँचे नहीं है। आपसे पूछ रहा कि कितने साल के बाद, कितने साल के बाद how many years the ratio of their ages will be three is to five. अच्छा थोड़ा सा उल्टा हो गया, थ्री इज टू फाइव के जगह पे ना फाइव इज टू थ्री होना चाहिए था, इसके जगह पे फाइव इज टू थ्री होना चाहिए था, ठीक है। चलिए क्यों फाइव इज टू थ्री इसलिए क्योंकि यहाँ पे ना देखिए फादर और सन बोला है और यहाँ पे सन फादर हो जा रहा है, ठीक है, क्योंकि फादर हमेशा बड़े रहेंगे तो पाँच तीन ही होना चाहिए, ठीक है। अब सवाल कह रहा है कि कितने साल के बाद इनका जो रेशियो होगा वो पाँच और तीन का हो जाएगा। देखिए अब आप क्या कर सकते हैं, इतना आने के बाद आप एक काम ये कर सकते हैं, plus x plus x divided by लगा दीजिए और बराबर में पाँच तीन रख दीजिए। लेकिन हम कहते हैं उतना नहीं सोचना है, आपको बारी बारी से सोचना है। देखिए पिताजी बावन साल के हैं, ठीक है, और रेशियो में आपको बनाना कितना है पांच, मतलब कि बावन को एक ऐसा नंबर बनाना है जो पांच से कट जाए। इतनी सी बात समझ में आ गई। अब हम कहना चाह रहे हैं कि बारह जोड़ेंगे पांच से कटेगा, आप कहेंगे जी नहीं। तेरह जोड़ने पे कटेगा, अठारह जोड़ने पे भी कटेगा ना, तो तेरह पे चेक कर लेते हैं, बावन और तेरह मिलके हो गया जी पैंसठ। अच्छा जी तेरह और छब्बीस मिलके हो गया उनतालीस, और तेरह से काट दीजिए पांच बार में और तीन बार में, तो जो रेशियो चाहिए था आपको पांच और तीन, ये तेरह से आ गया, अठारह से कोई मतलब नहीं, हटा दीजिए उसको। बात समझ में आई? ये बात समझ में आ गई जो हम आपको बताएं। ये सवाल आप ऑप्शन से आसानी से कर सकते हैं, अदरवाइज मेथड तो आपके पास ये भी थे अवेलेबल। कौन सा? देखिए बावन पता है एक्स ईयर्स बाद, अच्छा दूसरा मतलब पुत्र जो है ना, पुत्र वो छब्बीस का है जी, पुत्र जो छब्बीस का है तो वो प्लस एक्स ईयर्स का हो जाएगा और रेशियो बाद में इनका होना है पांच तीन। तो आप इसको सोल्व करेंगे ना तो यहां से भी आंसर आ जाएगा, लेकिन हम चाहते हैं कि इतना बड़ा कैलकुलेशन में मत फंसिए, आप ऑप्शन से बारी बारी से चेक कर लीजिए, आसानी से सोल्व हो जाएगा। ऑप्शन से भी चेक करने में आपको थोड़ा सा दिमाग ये लगाना है, आप दोनों में से किसी एक, एक को उठा लीजिए। जैसे यहाँ पे पता है पांच तीन रेशियो है, मतलब पिताजी का जो भी उम्र होगा वो पांच से डिविजिबल होगा और पुत्र का जो भी उम्र होगा वो तीन से डिविजिबल होगा। अब आपकी मर्जी, आप जिसको लेना चाहते हैं वो ले लीजिए। अच्छा मान लीजिए हम पुत्र को लेते हैं, छब्बीस और बारह अड़तीस, तीन से डिविजिबल होगा, आप कहेंगे नहीं। अच्छा छब्बीस और पंद्रह इकतालीस, तीन से डिविजिबल होगा, आप कहेंगे नहीं। छब्बीस और अठारह चौवालीस, तीन से डिविजिबल होगा, आप कहेंगे नहीं। तो ऐसे ही ये तीनों ऑप्शन एलिमिनेट हो जा रहा है, एक ही ऑप्शन बच ही रहा है, ठीक है। तो बारी बारी से आप चेक कर लीजिए, ज्यादा इसमें दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है, आसान सा सवाल था ये, ठीक है। चलिए देखिए ये सवाल, ये सवाल देखिए तो क्या कह रहा है, ये सवाल देखिए, the ratio of present age of A and B is three to four. After seven years the ratio of their ages will be seven to nine. Find the difference between their ages. देखिए ये सवाल जो है ना, ये इस पैटर्न के सवाल एज, एज से रिलेटेड जो सवाल होते हैं उसमें सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला सवाल यही है। यही कहने का मतलब ये नहीं कि सेम टू सेम यही, मतलब इसी पैटर्न के सवाल ज्यादातर पूछे जाते हैं। कहने का मतलब यह है कि दो रेशियो होता है, एक किसी और समय का, दूसरा किसी और समय का, और आपको ना एज पता लगाना होता है, उसी में इधर उधर घुमा फिरा के आपसे पूछा जाता है। ठीक है, तो सवाल क्या कह रहा है वो देखिए, ये इनकम एक्सपेंडिचर जो लगाए थे ना, सेम उसी कॉन्सेप्ट से इसको लगाना है। ठीक है, देखिए ए और बी दो लोग हैं, ए और बी दो लोग हैं, एक रेशियो दिया हुआ है तीन चार, ये कब का रेशियो है जी, ये प्रेजेंट, ये प्रेजेंट आज का रेशियो है तीन चार, और क्या कह रहा है after seven years, after seven years जो रेशियो दिया है वो सेवन और नाइन दिया है। हम आपको क्या बताए थे, इन दोनों रेशियो के बीच के डिफरेंस को लेना है। आप खुद बताएँ कि ये रेशियो जिस समय का होगा और ये रेशियो जिस समय का होगा, दोनों एज के बीच सात साल का गैप होगा। आप कहेंगे जी, तो नीचे सात लगा दीजिए। ठीक है, हम डिफरेंस का डिफरेंस बोल रहे हैं ना, तो इसका ये मतलब नहीं हुआ कि चार और नौ का डिफरेंस लिख दें, पांच और तीन और सात का डिफरेंस लिख दें चार, नहीं जी ऐसा नहीं। हम बस ये कह रहे हैं कि ये रेशियो जिस समय का है और ये वाला रेशियो जिस समय का है, उन दोनों समय के बीच जो गैप है ना जितने साल का, उसको आपको लिखना है यहाँ पे। उसके बाद क्या करना है आपको पता है, उसके बाद पहले इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लीकेशन लगाएंगे और फिर वापस से इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लीकेशन लगाएंगे, सेम उसी मेथड से जैसे वो निकाल रहे थे। आप निकालिए इसको। देखिए इसका ना सॉल्यूशन एक ये भी होता है कि रेशियो के बीच के गैप को इक्वल करके निकाल सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा सा, थोड़ा सा कह सकते हैं कि पाँच सात सेकंड आपका ज्यादा लेगा, तो पाँच सात सेकंड बचा लीजिए। ठीक है, रेशियो का गैप इक्वल करके भी निकाला जा सकता है, जैसे तीन और चार एक का गैप, सात और नौ दो का गैप, तो ऊपर वाले में दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो बराबर हो जाएगा, तो वो भी कॉन्सेप्ट है, लेकिन वो थोड़ा सा एक आध स्टेप उसमें ना आपको ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा, तो आप आराम से ये लगाइए क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। देखिए नौ गुणे तीन कितना हो जाएगा जी, आप कहेंगे सत्ताईस, सात गुणे चार कितना हो जाएगा, आप कहेंगे अट्ठाईस। आपने इसको बक्से में बंद करके रख दीजिए साइड में कहीं पे। ठीक है, आगे देखिए सात गुणे सात कितना होगा, उनचास, सात गुणे नौ कितना होगा जी, तिरसठ। इसको भी आप बक्से में बंद करके रख दीजिए। अब बक्से से बाहर निकालिए दोनों को, सत्ताईस और अट्ठाईस में से निकलेगा एक, और इधर से क्या निकलेगा, आप कहेंगे जी इधर से चौदह निकलेगा। तो जो एक की वैल्यू आई वो एक्चुअल में चौदह है।
एक की वैल्यू चौदह है, तो आप बताएं तीन की वैल्यू क्या बयालीस, तीन की वैल्यू बयालीस और चार की वैल्यू क्या, आप कहेंगे जी छप्पन। तो बयालीस और छप्पन आपसे पूछ क्या रहा था, अच्छा एज डिफरेंस पूछ रहा था, तो खैर बयालीस छप्पन निकालने की जरूरत भी नहीं है। डिफरेंस देखिए एक का है, एक बराबर चौदह ऑलरेडी आ चुका है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। अगर ए का पूछा जाता तो तीन बराबर बयालीस, बी का पूछा जाता तो चार बराबर छप्पन, अंतर पूछा गया है तो बयालीस और छप्पन, अंतर जो होगा वो चौदह साल का होगा। क्लियर है ये चीज, क्लियर है? ठीक है। देखिए एक, एक कॉन्सेप्ट और हम आपको दे दें कि बहुत सारे लोग ना यहाँ पे कुछ लोग ये सोचने लगेंगे कि find the difference between their ages, आपसे बोला गया है कि उनके एज के बीच अंतर बताइए, तो बहुत सारे बच्चों के दिमाग में ये सवाल आएगा कि एज का अंतर बताना है वो तो ठीक है, लेकिन कब का, कब का बताना है, सात साल बाद का या आज का। दिमाग में आ सकता है ये चीज। बहुत सारे लोगों को लगेगा कुछ छूटा हुआ लग रहा है इसमें, कुछ तो अधूरा है, क्योंकि क्लियरली मेंशन नहीं है कि कब का एज डिफरेंस बताना है, आज का बताएं कि सात साल बाद का बताएं। तो हम आपको एक चीज बता दें कि सम एज का जो सम होता है वो चेंज होता है समय के साथ, लेकिन डिफरेंस चेंज नहीं होता है। जैसे मान लीजिए कि आप में से कोई एक स्टूडेंट के बारे में हम बात करें कि मान लीजिए कि राम, राम जो है ना पच्चीस साल का है और उसका छोटा भाई सपोज कर लीजिए कि बाईस साल का है। आप खुद बताएं कि इनके बीच जो गैप है वो तीन साल का है ना, तीन साल का है, मतलब राम का छोटा भाई तीन साल छोटा है। आप ये बात बताइए कि आज से चार साल बाद क्या उस छोटा भाई बड़ा थोड़ी हो जाएगा या उनके बीच का गैप थोड़ी कम हो जाएगा? हमारे कहने का मतलब ये है कि अभी भी तीन साल छोटा है, आगे आने वाले ताउम्र वो पांच साल तीन साल छोटा ही रहेगा, वो कभी एज डिफरेंस जो है ना वो ऊपर नीचे नहीं हो सकता है। तो इस चीज को समझ लीजिए कि sum of their ages will be changed according to time. Time के अनुसार सम बदलेगा, लेकिन क्या नहीं बदलेगा तो आप कहेंगे उनके बीच का डिफरेंस। आज भी तीन साल का गैप, पहले भी तीन साल का गैप और आगे आने वाले समय में भी तीन साल का गैप। ठीक है ना ये चीज? चलिए ठीक है, तो जल्दी से हम आपको अगला सवाल दिखाएं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। अब आगे आने वाले कई सारे सवाल जो होंगे ना सेम इसी कॉन्सेप्ट पे लगेंगे, ठीक है। बस आपको पहचानना होगा कि पूछा क्या गया है, बाकी मेथड सेम टू सेम वही होगा, ठीक है। धराधर लगाते चलिए, तीस तीस सेकंड में आंसर आएगा। देखिए वो हवा हवाई बात करना बेकार है कि दो तीन सेकंड में आंसर लाइए या सेकंडों में आंसर लाइए, ठीक है ना। जेन्युइन बात करिए, फर्जी बात मत करिए। देखिए the ratio of present ages of A B पांच और चार। हम कह रहे हैं कि जो लोग गारंटी दे रहे हैं ना कि दो सेकंड में आंसर लाइए, ये कर दीजिए वो कर दीजिए, क्या वो खुद दो सेकंड में आंसर ला देंगे? हाँ भाई दो सेकंड तो कम से कम ये दो चार वर्ड पढ़ने में ही निकल जाता है ना। The ratio of present ages of A and B is five is to four. लीजिए प्रेजेंट एज जो है पांच और चार दिया है, ठीक है। Thirty years ago the ratio of their age, तीस साल पहले, तीस साल पहले तीन दो था। हम आपको बताया ना नीचे जो एज गैप है, age gap, age gap, sorry age gap कहने का मतलब ये जब का एज है और ये जब का रेशियो है उसके बीच का गैप, ठीक है जी। लगाइए, लगाइए इन दोनों को, पांच गुणे दो दस, चार गुणे तीन बारह। क्या करना है, बक्से में बंद करना है। इन दोनों को अभी लगा दीजिए। तीस गुणे तीन कितना हो जाएगा जी, नब्बे, तीस गुणे दो कितना हो जाएगा, साठ। इनको भी बक्से में बंद करा दीजिए। अगर प्रैक्टिस हो जाएगा ना इस पे भरपूर, तो बहुत सारे लोग डायरेक्ट भी कर सकते हैं। देखिए पांच गुणे दो दस, चार गुणे तीन बारह, डायरेक्ट लिख सकते हैं जी। अंतर जो होगा वो दो का होगा। देखिए तीस या नब्बे और तीस दूना साठ, अंतर जो होगा वो कितने का होगा, तीस का होगा। दो बराबर तीस है तो क्या एक बराबर पंद्रह होगा? आप कहेंगे जी एक बराबर पंद्रह होना ही होना है। एक बराबर पंद्रह हुआ। अच्छा जी क्या कह रहा है, find the sum of their present ages, find the sum of their present ages. आप क्या कर सकते हैं, दोनों को बारी बारी से पंद्रह पच्चीस पचहत्तर और पंद्रह चौके चौका साठ करके भी कर सकते हैं, या आपकी मर्जी है आप दोनों को जोड़ दीजिए। कितना है जी, नौ। जब एक की वैल्यू पंद्रह है तो नौ की वैल्यू जो होगी वो ना एक सौ पैंतीस साल होगी ना। ए और बी दोनों मिलके आज के डेट में कितने साल के हैं जी, एक सौ पैंतीस साल के। क्लियर है, क्लियर है ना। तो यहाँ पे जो पूछा गया है वही बस चेंज हो सकता है, बाकी सब कुछ कहीं ना कहीं सेम रहेगा। सवाल, सवाल में बहुत कुछ बदलता नहीं है, सवाल एग्जैक्ट सेम ही होता है। देखिए अभी कुछ सवाल आएंगे सेम टू सेम, कुछ सवाल इसलिए भी कि ऐसे सवाल एग्जाम में पूछे खूब जाते हैं, तो हमारी भी कोशिश है कि आप प्रैक्टिस थोड़ा सा कर लें, ठीक है। घर पे तो आप लगाते नहीं है तो कम से कम यहीं पे लगा लीजिए, यहीं पे लगा लीजिए। देखिए सेम सवाल, ये भी सेम सवाल है, ठीक है। Nine years ago the ratio of the ages of A and B four is to seven after nine years. बड़ा अच्छा सवाल है। देखिए चार और सात, ये चार और सात कब का है, एक मिनट, चार और सात ये कब का है, थोड़ा सा ना इसको हम हिंदी में लिखते हैं। देखिए नौ साल पहले, नौ साल पहले, ठीक है ना, नाइन इयर्स अगो, क्लियरली बोला है नाइन इयर्स अगो। नौ साल पहले जो रेशियो था चार सात था। After nine years from now, from now का मतलब आज से, ये जो है ना ये भी कहीं ना कहीं वही था, आज से, आज से नौ साल पहले और आज से नौ साल बाद, ठीक है, आज से नौ साल पहले और आज से नौ साल बाद क्या रेशियो दिया है जी, दो और तीन। क्लियर है, ये बात समझ में आ गई। अब नीचे में क्या लिखना होता है, आप कहेंगे नीचे में गैप लिखना होता है। आप खुद बताएँ, नौ साल पहले और नौ साल बाद जो गैप होगा वो अठारह साल का होगा। बहुत सारे लोग पूछेंगे कैसे, कैसे, बहुत सारे लोग पूछेंगे कैसे, तो हम कह रहे हैं कि नौ साल पहले मतलब ना कि आप नौ कदम पीछे गए, ठीक, नौ साल बाद मतलब जहाँ खड़े थे पहले वहाँ से नौ कदम आगे जाएँगे। ध्यान से सुनिए, मान लीजिए कि ये आपका एक पोजीशन है, नौ साल पहले जाना है, आप इधर खिसक के आ गए, ठीक है ना, नौ पीछे, आपको अब नौ आगे जाना है, यहाँ से आप नौ आगे निकलेंगे तो आप देखिए दोनों के बीच में कहीं ना कहीं अठारह साल का गैप बनेगा। आप कहेंगे जी बनेगा, बनेगा अठारह साल का गैप। अच्छा जी, गैप तो बन गया अठारह साल का, तो नीचे में क्या लिखना है हमें, वही तो गैप लिखना है। अच्छा, इस बार ना पूरा नहीं लिखेंगे, सुनते जाइए। चार तिया बारह और सात दूना चौदह, क्या हम डायरेक्ट दो लिख सकते हैं? आप कहेंगे जी लिखा जा सकता है। अच्छा, दो की वैल्यू क्या होगी, अठारह दूना छत्तीस और अठारह तिया चौवन, या फिर आप देखिए अंतर एक का है तो डायरेक्ट क्या आप अठारह कह सकते हैं। जब दो बराबर अठारह आया तो एक बराबर क्या आएगा, नौ आएगा। एक बराबर नौ आया तो चार बराबर हो जाएगा जी छत्तीस, और सात बराबर क्या हो जाएगा, सात बराबर हो जाएगा तिरसठ। ठीक, अब क्या पूछ रहा है, present age, find the present age. अच्छा, आज का एज पूछ रहा है, ए का, ए नौ साल पहले छत्तीस का था, इसका मतलब आज ना ये भाई साहब पैंतालीस साल के हो गए होंगे। ये भाई साहब कितने के, पैंतालीस। ठीक है जी, ठीक है, आइए, ठीक है, तो अगला सवाल, हम्म, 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 अगला सवाल, हम्म, देखिए, Ram's mother's present age is 2.5 times of Ram's present age. ठीक है जी, राम की माता जी जो है ना वो राम से ढाई गुनी है। अच्छा आगे क्या कह रहा है, if after 15 years her mother will remain 2 times of his age, find Ram's present age. बड़ा अच्छा सवाल है, यहाँ पे भी रेशियो ही है, बस आपको पता नहीं चल रहा कि रेशियो कैसे है। ध्यान से सुनिए रेशियो कैसे है थोड़ी देर के लिए। हम कहें एक तो राम है और दूसरी उनकी माता जी है। अच्छा क्या कह रहा है कि राम की माता जी जो है वो ढाई गुनी है, तो ढाई गुनी कहने का मतलब थोड़ी देर के लिए समझिए पहले इस चीज को। ढाई गुनी कहने का मतलब कि राम अगर 10 साल का होगा तो माता जी ढाई गुना मतलब कि 25 साल की होगी। ढाई गुना का मतलब तो यही होता है, यही होता है ना। अच्छा हम क्या करेंगे कि 10 और 25 ना लेंगे, थोड़ा सा इसको छोटा करेंगे। छोटा अगर करें तो 5 से 2 बार में और 5 से 25 बार में, क्या इसको, सॉरी 5 से 25 5 बार में ना, तो क्या 2 और 5 लिखा जा सकता? आप कहेंगे जी लिख सकते हैं। तो ये क्या निकल गया, राम और उसकी माता जी के बीच जो रेशियो है एज का वो 2 और 5। ठीक है जी। अब क्या है, अब जो है 2 गुनी रह जाती है। 2 गुनी कहने का मतलब कि राम अगर 1 साल का तो माता जी 2 साल की। ये, ये दोनों रेशियो हमें पता लग गया, और इन दोनों रेशियो के बीच गैप कितने साल का है? आप कहेंगे जी 15 साल का गैप है। अच्छा लगाइए वापस से यही 2 दूना 4 और 5 एकम 5, 5 एक ही आएगा यहां से, 15 दूना 30 और 15 एकम 15, 15 ही आएगा यहां से। क्लियर है ये चीज? क्लियर है। अब क्या पूछ रहा है, find, find Ram's present age. Ram का प्रेजेंट एज पूछा जा रहा है। राम 2 है जी, 15 गुणे 2, 2 बराबर कितना आ रहा है, 30, 30 साल का होगा, जो कि ऑप्शन में दिख नहीं रहा है। हाँ, राम की माता जी ढाई गुना दो पाँच, ठीक है। After 15 years her mother will remain 2 times, ये 2 और एक ये भी ठीक है जी। 2 दूना 4, 5 एकम 5, 2 दूना 4, 5 एकम 5, एक आया, 15 आया, ठीक है जी। राम का एज जो होगा ना वो 30 ही साल होगा, ऑप्शन में दिख नहीं रहा है, हम लगा देते हैं जबरदस्त। अच्छा आप चाहें तो क्रॉस वेरिफिकेशन भी कर सकते हैं। अगर राम 30 का है तो माता जी 75 की होंगी। अच्छा अगर 15 साल बाद की बात करें तो राम 45 का हो जाएगा, माता जी 90 की। देखिए यहाँ पे जो है ना ढाई गुना है और यहाँ पे 2 गुना है, ठीक है जी, 30 साल। क्वेश्चन नंबर 5 ऑप्शन 30 इयर्स, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 30 इयर्स, ठीक है।
लगाया जाए। लीजिए, ये भी क्वेश्चन सेम है, पूछने का बस तरीका बदला है इस बार भी। देखिए देखिए क्या कह रहा है, five years ago the age, uh, the age of A was five upon seven of B. अच्छा जी, five upon seven of B क्या कह रहा है, five upon seven of B. अच्छा, ए के बारे में क्या कहा है, A is five upon seven of B. आप यहां से बताइए कि अगर बी को इधर खींच के ले आए तो ए अपॉन बी बराबर में फाइव अपॉन सेवन आएगा, तो क्या इसको हम फाइव इज टू सेवन कह सकते हैं? आप कहेंगे जी कह सकते हैं। अच्छा, आगे बढ़ा जाए। After six years from now the age of B will be four. अच्छा ठीक है, बी जो है ना वो क्या हो गया, four by three of A. ठीक है, तो यहां से आप ध्यान से देखिए कि बी अपॉन ए बराबर में फोर अपॉन थ्री होगा, आप कहेंगे जी होगा। तो यहां से अगर ए बी का रेशियो देखा जाए तो ये एक्चुअल में तीन चार हो जाएगा। आपको ये पहले समझना होगा, ये दोनों सबके समझ में आ गई होगी ना, ए और बी का रेशियो निकल गया। अच्छा, अब क्या करना है, सेम वही मेथड फिर से लगाएंगे, पांच और सात, और दूसरा वाला रेशियो जो है वो तीन और चार, और कितने साल का गैप है जी, छह साल का, छह। देखिए पांच चौका बीस और सात या इक्कीस, एक आएगा यहां से। अच्छा, छह तिया अठारह, छह चौका चौबीस, कितना आएगा छह, एक बराबर निकल गया छह, तो पांच बराबर तीस और सात बराबर बयालीस, तीस और बयालीस। क्या पूछ रहा है आपसे, find the sum of their ages. जोड़ दीजिए भाई, बहत्तर। सम निकालने के लिए यहां से भी कर सकते हैं, बारह छक बहत्तर, दोनों मेथड लगा सकते हैं, आपको जो ठीक लगे। हम्म, क्या पूछ रहा है, find the sum of their present ages. Five year, अच्छा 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 अच्छा, ये फाइव इयर्स अगो था, ये जो एज आया ना ये फाइव इयर्स अगो आया, और क्या कह रहा है, after six years from now. ये पूरा गड़बड़ हो गया जी, ये एक मिनट, ये बस देखे नहीं जिसके कारण थोड़ा सा गड़बड़ हो गया ये सवाल। अच्छा कोई बात नहीं, फिर से लगाएंगे।
फिर से लगाएंगे। देखिए फाइव इयर्स अगो, ये पांच साल पहले का है और ये छह साल बाद का है। गैप जो होगा वो एक्चुअली ग्यारह साल का होगा, ठीक है जी। गैप जो होगा वो ग्यारह साल का होगा। पांच चौका बीस और सात तिया इक्कीस, ठीक है जी। यहाँ से ग्यारह तिया तैतीस, ग्यारह चौका चौवालीस, एक बराबर क्या आ जाएगा, एक बराबर ग्यारह आ जाएगा। तो पांच बराबर हो जाना है पचपन और सात बराबर हो जाना है सतहत्तर, और दोनों मिलके कितने साल के हो जाएंगे, सात और पाँच बारह के दो और एक तेरह, एक सौ बत्तीस साल के। लेकिन एक सौ बत्तीस आंसर होगा नहीं, क्यों? क्योंकि प्रेजेंट पूछा है, ये पांच साल पहले का है, आपको दस जोड़ना पड़ेगा, एक सौ बयालीस साल, एक सौ बयालीस साल होगा जी। ठीक है, देख लीजिएगा इसको, देख लीजिएगा, रिपीट करने जैसा कुछ है नहीं, इसलिए हम इसमें रिपीट नहीं कर रहे हैं, हम आपको अगला नेक्स्ट क्वेश्चन दिखा रहे हैं, ठीक है। चलिए, हम्म, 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 ये क्यों हो रहा भाई? हम्म, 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 हम्म। देखिए, पढ़िए सवाल को। Father's present age is four times the age of his daughter. अच्छा लिखा जाए, ठीक है जी। पिताजी और डॉटर जी, क्या कह रहा है कि फोर टाइम्स, फोर टाइम्स का मतलब डॉटर एक, पिताजी चार। आगे बढ़िए, क्या कह रहा है, after five years he would be three times, three times मतलब पिताजी तीन और पुत्री जी एक। पांच साल का गैप लगा दीजिए, पांच साल। देखिए चार एकम चार, तीन एकम तीन, यहां से आएगा तीन, पांच एकम पांच और पांच तिया पंद्रह, यहां से आ जाएगा जी दस। एक बराबर दस, ठीक है भाई, एक बराबर दस मतलब चार बराबर चालीस और एक बराबर तो दस आपको पता ही है। लीजिए पिता और पुत्री का उम्र पता लग गया, पिता और पुत्री का उम्र पता लग गया। क्या कह रहा है, then after ten years how many times he would be of his daughter. After, after, after ten years, ठीक है जी। After ten years, after ten years पिताजी पचास के, आफ्टर टेन ईयर पुत्री जो है वो बीस की। आप देखिए कितनी गुना, अ, कितनी गुनी है, आप कहेंगे जी ढाई गुनी। पिताजी जो है ना वो ढाई गुने बने हैं, बीस और पचास, क्या देख के नहीं पता चल रहा है जी, ढाई गुना पता चल रहा है ना, ढाई गुना। ठीक है, अब देखिए ये सवाल कितना आसानी से हुआ। लैंग्वेज ऐसा लग रहा था कि थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन सवाल था एक्चुअली बड़ा आसान। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। आइए सिक्कों वाले सवाल में इसी के साथ हम एंट्री लेते हैं। एज का जितना सवाल हुआ या फिर कह लीजिए इनकम एक्सपेंडिचर का आप जितना किए, एज और इनकम एक्सपेंडिचर जितना किए, हमें लगता है कम से कम पंद्रह क्वेश्चन तो हो ही गए होंगे एज और इनकम एक्सपेंडिचर वाले, कम से कम पंद्रह से ज्यादा भी हो सकता है। आप उन सवाल को ना आप क्या करेंगे, दो तीन बार अलग से फिर से आप रैंडम सवालों को उठा के लगा लीजिएगा, क्योंकि रेशियो में ना उस पार्ट से क्वेश्चन खूब पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो थोड़ा उनको आप सीख लीजिएगा। बात समझ में आ गई? चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन जो कि सिक्कों वाले सवाल हैं। सिक्कों वाले सवाल भी अलग-अलग तरीके के पूछे जाते हैं, लेकिन सबका सॉल्यूशन जो होता है वो कहीं ना कहीं एक ही होता है। सिक्कों वाले सवाल को समझना होगा, उनको समझने के पहले आपको ना दो चीजों को समझना होगा। एक, एक होता है आपका नंबर, नंबर, अरे अरे नंबर ऑफ कॉइन्स, ठीक है, और दूसरा होगा वैल्यूज ऑफ कॉइन, कॉइन्स, ठीक है। इसका मतलब समझ में आएगा, नंबर ऑफ कॉइन्स और वैल्यूज ऑफ कॉइन। इसका मतलब ये हुआ, पहला सिक्कों की संख्या और दूसरा उन सिक्कों का टोटल मान, ठीक है, या फिर कह लीजिए टोटल कितने रुपए हैं। तो ये जरूरी नहीं कि सिक्कों की जितनी संख्या है उतने ही रुपए हो, हो, हो आपके पास। अगर हम आपसे कहें एक रुपए के पांच सिक्के, आप कहेंगे जी पांच ही रुपए हैं, लेकिन अगर हम कह दें दो रुपए के पांच सिक्के, तो आप कहेंगे वो दस रुपए हो गए। तो सिक्कों की संख्या पांच है और उनका टोटल वैल्यू जो है ना वो दस है ना। अगर हम कह दें दस रुपए के पांच सिक्के, दस रुपए के पांच सिक्के, तो सिक्के तो पांच ही हैं, लेकिन उनका वैल्यू कितना है, उनका वैल्यू जो है ना वो पचास है। बात समझ में आ रही? तो नंबर ऑफ कॉइन अलग होता है और वैल्यू ऑफ कॉइन अलग होता है। एग्जाम में जो क्वेश्चन होते हैं वो ज्यादातर एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे वाले होते हैं, इसीलिए आपको ना प्रैक्टिस बस वही वही कराया जाएगा, ठीक है। देखिए सवाल क्या कह रहा है, सुनिए थोड़ा सा। A bag contains some coins of rupees one fifty पैसे एंड ट्वेंटी फाइव पैसे। लिखते हैं थोड़ा सा, एक रुपए के सिक्के हैं, ठीक है जी, पचास पैसे के सिक्के हैं, अच्छा जी, और पच्चीस पैसे के भी सिक्के हैं, आ जाइए। अब आगे क्या कह रहा है, if the ratio of their number, बड़ा आसान सवाल है जी ये, हमें लगा था थोड़ा सा टेढ़ा होगा। इनके नंबर का रेशियो तीन पांच सात है और टोटल नंबर ऑफ कॉइन जो है ना वो तेरह सौ पचास है। एक्चुअली एग्जाम में इस पैटर्न के क्वेश्चन कम पूछे जाते हैं, लेकिन थोड़ा सा ना टेढ़ा क्वेश्चन लगाना है तो पहले इसको सीखना पड़ेगा, ठीक है। आपसे पूछ रहा टोटल वैल्यू ऑफ कॉइन, सिक्कों की संख्या दी गई है तेरह सौ पचास और आपसे ना उनका वैल्यू पूछा गया है। आप क्या करेंगे, पहले तोड़ेंगे तीन पांच आठ और सात पंद्रह। आप कहेंगे जी कि ये जो पंद्रह है उसकी वैल्यू 1350 है। 15 की वैल्यू 1350 मतलब एक बराबर क्या 90 होगा? आप कहेंगे जी होगा, कोई रोक नहीं सकता होने से। एक बराबर 90 हुआ, इसका मतलब ये 270 हो जाएगा, आप कहेंगे जी हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा जी? 450 हो जाएगा, जरूर होगा। और ये कितना हो जाएगा? नौ सत्ते तिरसठ, कितना हो जाएगा? ये 630 हो जाएगा। ये जो आया 270, 450, 630, ये सिक्कों की संख्या है, नंबर ऑफ कॉइन्स है। लेकिन आपसे वैल्यू पूछा जा रहा, तो वैल्यू के लिए क्या करेंगे? ये 270 सिक्के हैं, इसका मतलब कि 270 ही रुपया होगा। एक रुपए के केस में ना नंबर और वैल्यू दोनों सेम ही होता है, याद रख लीजिए इस चीज को, ठीक है। 50 पैसे के 450 सिक्के हैं, इसका मतलब कि 225 रुपए होंगे। क्यों होंगे जी? दो सिक्कों को मिला के एक रुपया, दो सिक्कों को मिला के एक रुपया, तो आप खुद बताएँ 450 सिक्का मिलाएँगे तो क्या बनेगा? आप कहेंगे जी 225 रुपए बनेंगे, ठीक है। ये 630 जो है ना वो मामला थोड़ा सा डेसिमल में जा रहा, आप टेंशन मत लीजिए। आप ये बताइए कि अगर 600 सिक्के हो तो one by four, one by four करते चलना है ना। अगर 600 सिक्के हो तो आप कहेंगे जी 600 सिक्के मिलके 150 रुपया, अच्छा जी 28 सिक्के मिलके 7 रुपया, अच्छा अब दो सिक्का बचा, दो सिक्का मतलब कि 50 पैसा, यही होगा ना। तो क्या एक सौ संतावन रुपया पचास पैसा बन सकता? थोड़ा सा तोड़ के करिए, दिक्कत नहीं होगा। एक सौ संतावन रुपये पचास पैसे, यहाँ पांच डाल दीजिए, सात और पांच <coughs> बारह के दो बचा एक, सात एक आठ दो दस पाँच पंद्रह के पाँच बचा फिर एक, दो एक तीन दो पाँच और एक कितना छः, तो छह सौ बावन रुपए पचास पैसे, छह सौ बावन रुपए पचास पैसे ये वाला, ठीक है, ठीक है जी, देख लीजिए इसको। हम बारी बारी से एक रुपया पचास पैसे और पच्चीस पैसे बारी बारी से क्या किए, इन सिक्कों की संख्या से उनका टोटल वैल्यू निकाल लिए और उन वैल्यूज को आपस में जोड़ दिए। जोड़ने के बाद जो आया वही एक्चुअल में टोटल वैल्यू होगा, ठीक है भाई। तो चलिए ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर देखा जाए कौन सा, क्वेश्चन नंबर फोर्टी। हाँ क्वेश्चन नंबर फोर्टी, हम्म, हम्म, देखिए थोड़ा सा चेंज हुआ है, उल्टा हुआ है, अच्छा उल्टा हुआ है बस सवाल ये। A bag contains some coins, a bag contains some coins of same to same, एक, पचास और पच्चीस। आप समझ लीजिएगा एक, पचास और पच्चीस का मतलब क्या है, ये पचास रुपए और पच्चीस रुपए मत समझ लीजिएगा, वो हम आपके समझ के ऊपर छोड़ रहे हैं, ठीक है जी। चलिए क्या कह रहा है इस बार जो है ना, इस बार क्या कह रहा है, if the total value of coins is two one six and their values are in the ratio four five nine. अच्छा ठीक, four is to five is to nine, ठीक है। टोटल वैल्यू कितना है 216 और उनका रेशियो क्या है 4 5 9। तोड़िए 4 5 9 और 9 18, 18 की वैल्यू 216, एक बराबर कह सकते 12, आप कह सकते हैं जी 12, एक बराबर 12 मतलब कि 4 बराबर हो जाएगा 60, ठीक है। ये 5 बराबर कितना हो जाएगा जी, सॉरी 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 सॉरी, एक बराबर 12 तो 4 बराबर 48, 5 बराबर 60 और 9 बराबर कितना होगा 108। ये क्या आया, ये उनका वैल्यू आया है जी, उनका वैल्यू। आपसे पूछ रहा total number of coin, total number of coin एक रुपए के केस में जितने सिक्के उतने रुपए, जितने रुपए उतने सिक्के, 48 का 48 रहेगा। लेकिन यहाँ पे 50 पैसे में 60 रुपए हैं, इसका मतलब कि 120 सिक्के होंगे, ध्यान रखिएगा। अच्छा यहाँ पे 108 रुपए हैं, 108 रुपए हैं, इसका मतलब चार सिक्के को जब मिलाते हैं एक बनता है, तो आप कह सकते हैं ना जी 432 सिक्के होंगे। तो यहाँ पे हो गए जी 432 सिक्के। जोड़ना है आपको, दो आठ आठ दस के जीरो बचा एक, चार एक पाँच दो सात और तीन, दस के जीरो बचा एक, चार और एक पाँच और एक छः, छह सौ सिक्के है जी ऑप्शन में है छह सौ सिक्के, छह सौ सिक्के इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है। दो सवाल सेम टू सेम, हालांकि ये भी हम आपको बता दें इस पैटर्न के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे नहीं जाते हैं और ये भी कह दें कि पूछे भी नहीं जाएंगे, ठीक है। लेकिन सीखिए, इसलिए सीखिए कि क्योंकि इसके बाद जो आएगा वो थोड़ा सा टेढ़ा मेरा आएगा। जब टेढ़ा मेरा क्वेश्चन करना है तो थोड़ा पहले उनको सीखना पड़ेगा ना। देखिए ये सवाल देखिए, मजा आ जाना है इस बार, इस बार आपका ना दिमाग खुल जाना है, दिमाग पक्का खुलेगा। देखिए क्या कह रहा है, यहां भी सेम टू सेम, एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे। ध्यान से देखिए क्या कह रहा है, total number of coin, total number of coin, total number of coin जो दिया है वो दिया है कितना जी, 1320। अच्छा आगे देखिए क्या कह रहा है, and their values are in the ratio, value का जो रेशियो दिया है वो दिया है जी तीन दो एक। अब यहां पे थोड़ी सी दिक्कत है, थोड़ी सी दिक्कत ये है कि रेशियो जो दिया है वो वैल्यू का दिया है और टोटल जो दिया है वो उनके नंबर का दिया है। तो हम ये कहना चाह रहे हैं कि ये दोनों अलग-अलग चीजों का है कि नहीं, ये दोनों अलग-अलग चीजों को रिप्रेजेंट कर रहा। ये 1320 उनके नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा, 3 2 1 उनके वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहा। तो क्या 1320 को आप 3 2 1 में तोड़ सकते? आप कहेंगे जी नहीं तोड़ सकते। जैसे एज के क्वेश्चन में भी आपको पता था दो अलग-अलग समय का जो था, एज और रेशियो तोड़ नहीं सकते थे। सेम वही चीज, ये दोनों अलग अलग चीजों को रिप्रेजेंट कर रहा तो आप तोड़ नहीं सकते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, आप ये करिए कि अगर ये नंबर दिया है तो इसको भी नंबर बना दीजिए। अब आप पूछेंगे नंबर कैसे बनेगा, तो सुनिए, नंबर का रेशियो बनाना सीखिए। हम कह रहे हैं कि तीन का तो तीन ही रहेगा, एक में बराबर ही रहता है जी। अच्छा, यहाँ पे मान लीजिए कि वैल्यू दो रुपए है, तो दो रुपए को क्या आप चार सिक्के कह सकते कि नहीं कह सकते? आप कहेंगे जी कह सकते हैं। यहाँ पे मान लीजिए कि एक रुपया है, तो एक रुपया को भी आप चार सिक्के कह सकते कि नहीं पच्चीस पैसे के केस में? तो लीजिए रेशियो बन के तैयार हो गया। रेशियो बन के कौन सा रेशियो? ये जो रेशियो है उनके नंबर का और ये जो रेशियो है उनके वैल्यू का, रेशियो कन्वर्ट कर लीजिए। अब इस रेशियो का कोई काम है नहीं एक्चुअली, ठीक है, आप इस रेशियो से भी निकाल सकते हैं, खैर इस रेशियो से भी निकलेगा, लेकिन अभी इस रेशियो का कोई काम नहीं है। अब आप देखिए ये नंबर का रेशियो आ गया, टोटल नंबर पता है, पिछले सवाल के अकॉर्डिंग तोड़ दीजिए, तीन चार सात और चार ग्यारह, आप कहेंगे ग्यारह बराबर कितना बना जी तीन सौ बीस, ग्यारह बराबर तेरह सौ, सॉरी तीन सौ बीस नहीं तेरह सौ बीस, तो एक बराबर कितना हो जाएगा, आप कहेंगे एक सौ बीस, एक बराबर एक सौ बीस आ गया। अब क्या कह रहा है, find the total value of coin, find the total value of coin. Total value of coin निकालने के लिए ज्यादा मेहनत आपको करना नहीं है, इन दोनों में देखिए कि वैल्यू का रेशियो कौन सा है, उसी रेशियो में डाल दीजिए। वैल्यू का रेशियो ऊपर वाला है, टोटल पूछ रहा मतलब तीन दो पांच और एक छह, जब एक बराबर एक सौ बीस है तो क्या छह बराबर सात सौ बीस होगा कि नहीं होगा? तो आप कहेंगे जी कि टोटल कितने, टोटल कितने सात सौ बीस रुपए हैं आपके पास, ठीक है जी। तो इस क्वेश्चन में कुछ नया सीखने लायक था तो ये था कि रेशियो आप तब तक नहीं तोड़ पाएंगे जब तक दोनों आपके पास जो फिक्स वैल्यू दिया गया है, जो रेशियो दिया गया है, जब तक दोनों सेम चीजों को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा हो आप नहीं तोड़ सकते हैं। अगर रेशियो वैल्यू का है तो टोटल भी वैल्यू होना चाहिए, अगर वैल्यू नंबर बता रहा है तो रेशियो भी नंबर का होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। जो टोटल दिया है ना आपके पास उसके अकॉर्डिंग रेशियो को ऊपर नीचे कर दीजिए, सवाल को सोल्व कर दीजिए, ठीक है जी। अब इस पैटर्न के सवाल जो होते हैं ना वो ज्यादातर एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला सवाल जो होगा वो एग्जैक्ट सेम सवाल लेके आएगा आपके पास, देखिए एग्जैक्ट सेम सवाल लगाइए इसको। हम्म हम्म A bag contains some coins of rupees 1 50 paise and 25 paise. If the total number of coin, देखिए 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 सेम सवाल है, हम क्या करते हैं एक पचास और पच्चीस, ठीक है जी, ठीक है। क्या कह रहा है, ratio of their value, ratio of their value, value का रेशियो दिया है, वैल्यू का रेशियो दिया है दो पांच और नौ। अच्छा टोटल हाँ क्या कह रहा है, total number of coin, total number of coin, total number of coin 240। तो हम आपसे बस इतना पूछना चाह रहे हैं, हम आपसे बस ये पूछना चाह रहे हैं कि जब ये नंबर है तो ये भी नंबर होना चाहिए। आइए उन वैल्यू को नंबर में कन्वर्ट कर लिया जाए, तो दो का तो दो ही होगा, एक रुपए के केस में सेम रहता है। मान लीजिए यहाँ पे पांच रुपए है, इसका मतलब कि दस हो जाएगा। मान लीजिए यहाँ पे नौ रुपए है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, आप कहेंगे जी छत्तीस, पच्चीस पैसे के केस में चार होगा। ये कट रहा है आपस में, आप चाहें तो काट भी सकते हैं, आप चाहें तो नहीं भी काट सकते हैं। हम काटेंगे जी, हम काटेंगे इसको एक पांच और अठारह, एक पांच और अठारह आ गया, आप कहेंगे जी आ गया एक पांच और अठारह। जोड़िए आपस में, एक और पांच छह और अठारह चौबीस, चौबीस की वैल्यू जो है वो दो सौ चालीस है। तो एक बराबर कितना हो जाएगा, आप कहेंगे जी एक बराबर जो होगा वो दस होगा। एक बराबर कितना हो गया, एक बराबर दस हो गया। आगे क्या कह रहा है, find the total value of coin, total value of coin. आइए डालते चलते हैं। एक बराबर दस आया है, एक बराबर दस आया है, तो यहां पे डालेंगे ये दस का दस ही रहेगा, यहां पे डालेंगे ये पचास रहेगा, यहां पे डालेंगे जी एक सौ अस्सी हो जाएगा। आप कहेंगे जी हो जाएगा। ये नंबर ऑफ कॉइन है, तो अगर वैल्यू देखें तो ये दस का दस ही आना है जी। अच्छा जी, ये पचास का वैल्यू क्या होगा, आप कहेंगे जस्ट आधा मतलब पच्चीस रुपए। एक सौ अस्सी का वैल्यू क्या होगा, वन फोर्थ मतलब पैंतालीस रुपए। इसका टोटल वैल्यू क्या हो जाएगा, अस्सी रुपए। तो सवाल का ऑप्शन नंबर थर्ड जो है ना वो सही होगा। अच्छा, कुछ लोग सोचेंगे कि क्या इस बार यहाँ पे रखते ना तो मामला कुछ इधर उधर हो जाता, मामला इधर उधर हो जाता। देखिए हम तोड़ दिए थे ना, अगर इसी पे आप किए होते ना तो फिर आप ऊपर वाले में भी रख सकते थे, लेकिन हम तोड़ दिए थे ना इसलिए ऊपर वाले में रख नहीं पाएंगे आप, अदरवाइज गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है जी, बात समझ में आ गई, बात समझ में आ गई, ठीक है। चलिए देखिए, तोड़ दिए थे कहने का मतलब कि नंबर को ना सीधे सीधे आधा कर दिए थे, हाँ कर दिए थे। आइए क्वेश्चन नंबर 43, Question number forty three, three three. अब बैग कंटेंट्स कॉइन, सेम सवाल जी लगाइए, एक, पचास एंड पच्चीस। क्या दिया है इस बार? उनके नंबर का रेशियो, उनके नंबर का जो रेशियो है वो तीन है, छह है और आठ है। और क्या कह रहा है? टोटल वैल्यू, टोटल वैल्यू जो है ना वो एक सौ छत्तीस रुपए है। अच्छा जी, अब आपको क्या करना होगा, बदलना पड़ेगा। ये रुपए है तो रुपए का ही आप रेशियो खींच के लाइए। उनके वैल्यू का रेशियो देखें तो तीन का तीन ही रहेगा, ये छह वाला भी आधा होके तीन हो जाएगा और आठ वाला एक चौथाई होके दो हो जाएगा। तो जो रेशियो होगा तीन, तीन और दो, तीन, तीन, छह और दो आठ, आठ बराबर एक सौ छत्तीस, आठ बराबर एक सौ छत्तीस। सत्रह का पहाड़ा कितने लोगों को याद है? एक बराबर क्या होगा? आप कहेंगे जी सत्रह होगा। टोटल नंबर ऑफ कॉइन पूछ रहा, total number of coin, number का रेशियो कौन सा है? ये वाला है। आप डालिए इसमें तीन और छह नौ और आठ सत्रह, सत्रह गुणे सत्रह कितना हो जाएगा जी? सत्रह का स्क्वायर दो सौ नवासी, टू एटी नाइन इसका सही आंसर हो। ठीक है जी। अब आप कहेंगे कि भाई जोड़ के क्यों निकाले हैं, आप बारी बारी से भी निकाल लीजिए, वही आना है। एक बराबर सत्रह है तो तीन बराबर इक्यावन, छह बराबर एक सौ दो और आठ बराबर एक सौ छत्तीस। इसको जोड़ दीजिए, छह दो आठ और एक नौ, पाँच दो, पाँच और तीन आठ और एक नौ, अरे सॉरी पाँच और तीन आठ, एक और एक दो। ठीक है, अगला सवाल देखिए, एक सवाल और सिक्का वाला सेम टू सेम लगा लीजिए। अब जितने भी सवाल आपके सामने सिक्कों वाले आए हैं, हमें लगता है कि पांच छह आए हैं, उनको भी जरा रिवाइज कर लीजिएगा एक बार ढंग से। हम्म, question number thirty nine to forty four जो था ना, वो सिक्कों वाला सवाल था। चलिए, अब bag content some coin same to same सवाल है, क्यों पढ़ा जाए? एक पचास, अरे अरे रे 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 भाई सेम नहीं है जी, सेम कहाँ से है? एक रुपए, दो रुपए और पांच रुपए। ठीक है, क्या कह रहा है? नंबर का रेशियो, उनके नंबर का जो रेशियो है वो नौ, तीन और पांच है। आगे क्या कह रहा है? Total value of coin, total value जो है वो पांच सौ बीस है। हम क्या करेंगे, इसका वैल्यू पता लगाएंगे। अब वैल्यू पता लगाने में ना थोड़ा सा लोग कंफ्यूज होंगे। देखिए, नौ का तो नौ ही हो जाएगा। हम कह रहे हैं कि दो रुपए वाले तीन सिक्के हैं तो उनका वैल्यू कितना होगा जी? छह होगा। अच्छा पाँच रुपए वाले पाँच सिक्के हैं, इनका वैल्यू कितना होगा जी? पच्चीस होगा। लीजिए, पता लग गया रेशियो, पता लग गया क्या? अब वापस जोड़ना है हमें, नौ छह पंद्रह और पच्चीस चालीस, चालीस बराबर पाँच सौ बीस। आप कहेंगे चालीस बराबर पाँच सौ बीस, एक बराबर कितना? तेरह। यही तो आपको चाहिए था, एक बराबर तेरह आ गया। अब क्या पूछ रहा? Total number of coin, total number of coin, number of coin का रेशियो ये है, आप जोड़ के देखिए, नौ और तीन बारह, बारह और पांच सत्रह, वापस से सत्रह आ रहा, सत्रह गुणे तेरह, सत्रह गुणे तेरह कितना आ जाएगा जी? एक सौ सत्तर और इक्यावन दो सौ इक्कीस, दो सौ इक्कीस। देख लीजिए, देख लीजिए, ये सवाल को दोबारा लगा लीजिएगा, थोड़ा सा डिफरेंट सवाल था, सेम टू सेम सवाल तो था नहीं ये, ठीक है जी। चलिए क्वेश्चन नंबर 45, मजेदार सवाल। परसेंटेज जो लोग किए होंगे उनको ये समझ में आएगा, जो लोग नहीं किए होंगे उनको लगेगा कि पता नहीं क्या कर रहे हैं यहाँ पे। चलिए कोई बात नहीं। क्या कह रहा है? 80 litre mixture of milk and water in the ratio 3 2। 80 litre का मिक्सचर है जी, देखिए 80 लीटर का मिक्सचर है, किसका? दूध और पानी का। आगे देखिए, और रेशियो क्या दिया है जी? तीन दो, तीन और दो। अब क्या कह रहा है? How much water should be added in the mixture to make the ratio twelve is to thirteen. सवाल ये कह रहा है कि दूध और पानी का एक मिक्सचर है, दूध और पानी का एक मिक्सचर है, कितने का? 80 लीटर का। वहां पे दूध और पानी का जो रेशियो है तीन और दो है, तीन दो के अनुपात में दूध पानी है। कह रहा है कि कितना पानी और मिलाया जाए कि उनका रेशियो बारह तेरह हो जाए। कितना पानी और मिलाएं, कितना पानी और मिलाएं कि बारह तेरह हो जाए। सबसे पहले हम 80 को तोड़ेंगे तीन दो में। आप बताएँ तीन और दो में अगर हम तोड़ेंगे तो सबसे पहले अगर हम दूध की बात करें और फिर वाटर की बात करें तो दूध तीन और दो पांच, पांच बराबर अस्सी, एक बराबर सोलह, तीन बराबर कितना? अड़तालीस। जी हर चीज लिख के नहीं करना है, थोड़ा सा मन में भी करना है। देखिए तीन और दो पांच, पांच बराबर अस्सी, तो एक बराबर सोलह, तो तीन बराबर अड़तालीस और दो बराबर कितना जी? बत्तीस। बताइए दूध और पानी का क्वांटिटी पता लग गया, दूध और पानी का क्वांटिटी पता लग गया, लेकिन अभी आपको थोड़ा सा और सोचना है। क्या सोचना है? How much water, how much water should be added. हम क्या कर रहे हैं? पानी में कुछ मिला रहे हैं, पानी में कुछ मिला रहे हैं।
और ऐसे मिला रहे हैं कि इनका जो रेशियो है, इनका रेशियो क्या बन जाए, बारह और तेरह का रेशियो बन जाए। बारह और तेरह कहने का मतलब कि ये बारह जो होगा वो दूध होगा और तेरह जो होगा वो पानी होगा, आपको पता है। तो आप एक बात बताएँ कि उस मिक्सचर में पानी के मिलाने से क्या दूध के क्वांटिटी में कोई चेंज आएगा? आप कहेंगे जी नहीं, दूध के क्वांटिटी में कोई चेंज नहीं आएगा। चेंज अगर कहीं पे आएगा तो उनके रेशियो में चेंज आ जाएगा। इतनी सी बात सबके समझ में आ गई। तो हम क्या देख रहे हैं यहाँ पे एक्चुअली कि दूध बारह है और पानी तेरह है, तो बारह की वैल्यू अड़तालीस तो सीधा सीधा आप देख पा रहे हैं। जब बारह की वैल्यू अड़तालीस है तो क्या तेरह की वैल्यू आप बावन कह सकते कि नहीं? आप कहेंगे जी कैसे? तो आइए हम आपको दिखाएँ। बारह की वैल्यू अड़तालीस तो सीधे सीधे आपको दिख रहा है, तो एक बराबर चार और तेरह बराबर बावन होगा। इसका मतलब अड़तालीस तो दूध था ही, बावन पानी होना चाहिए। अब बावन पानी कैसे होगा? आप कहेंगे जी बीस लीटर मिला के हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन जो होगा चौथा वाला ये सही होगा। समझ में आया ये चीज? ये चीज समझ में आया? इसको ऑप्शन से भी लगा सकते हैं। खैर प्रोसेस सीखे रहिए, ऑप्शन से समय ज्यादा लगेगा, प्रोसेस सीखे रहेंगे तो आसानी से सवाल हो जाएगा। ठीक है, आसानी से ये सवाल हो जाएगा। ठीक है, हम किए क्या यहाँ पे आपको एक बार फिर से बता दें हम क्या किए। हम क्या किए कि 80 लीटर को हम तोड़े तीन और दो में, तोड़ने के बाद क्या किए कि 48 और 32 पता चल गया, 48 लीटर दूध 32 लीटर पानी। अब कह रहा है कि पानी में कुछ मिलाइए, इतना मिलाइए कि रेशियो 12-13 हो जाए। अब पानी मिलाने से दूध के क्वांटिटी में कोई चेंज आएगा नहीं, दूध पहले भी 48 था, दूध बाद में भी 48 रहेगा, लेकिन आप कह सकते हैं इस बार जो दूध होगा ना वो 12 यूनिट होगा। तो 12 की वैल्यू 48, तो एक की वैल्यू 4, 13 की वैल्यू बावन। इसका मतलब, इसका मतलब ये जो रिप्रेजेंट कर रहा था ना पानी को, ये एक्चुअल में बावन लीटर है। ऑलरेडी 32 था, 20 मिलाएँगे बावन बन जाएगा, आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो अगला सवाल करिए, सेम टू सेम अगला सवाल होने वाला है। अगला सवाल सेम टू सेम लगा दें इसको जल्दी से। देखिए रुक जा, देखिए 105 लीटर मिक्सचर है, 105 लीटर मिक्सचर है। क्या कह रहा है? मिल्क और वाटर का, मिल्क और वाटर जो है वो चार और तीन में है। तोड़ते हैं जरा, मिल्क एंड वाटर, चार और तीन सात, सात बराबर एक सौ पांच, एक बराबर पंद्रह, तो चार बराबर साठ और तीन बराबर पैंतालीस। जी हर चीज हम लिख के नहीं करेंगे, आपको समझना है, ठीक है जी। आगे क्या कह रहा है, हाउ मच मिल्क, हम मिल्क में इस बार कुछ ऐड कर रहे हैं जी, मिल्क में इस बार कुछ ऐड कर रहे हैं और ऐसे ऐड कर रहे हैं कि इनका रेशियो जो बनना चाहिए वो दो और एक बनना चाहिए, मतलब कि दो की वैल्यू ये और एक की वैल्यू ये। आप खुद बताएं, जब एक बराबर पैंतालीस है तो क्या दो बराबर नब्बे होगा? साठ में कितना जोड़ दें कि नब्बे आ जाए? आप कहेंगे जी तीस लीटर जोड़ देंगे नब्बे आ जाएगा। बताइए मुश्किल है, मुश्किल है क्या ये? नहीं है ना मुश्किल। हम्म, बात समझ में आ गई? कोई दिक्कत परेशानी हो तो बता दें, नहीं है ना? चलिए नहीं है तो देखें अगला सवाल क्या है। अगला सवाल जो है ना चेंज होके आया है, अब इसको हम होमवर्क देके जाएंगे, हम करके नहीं जाएंगे, ये आपके लिए रहा एच, ये होमवर्क रहा, ठीक है। और आपको पता है क्या करना है, जितने भी सवाल हम लगा चुके हैं उनको एक बार फिर से आपको रिवाइज करना है। कैसे रिवाइज करना है, तो रैंडम क्वेश्चंस को उठा के रिवाइज करना है। आप एक बार घर पे वापस से लगा लीजिएगा, इस सवाल को भी देख लीजिएगा, बाकी इसका सॉल्यूशन हम देखेंगे ही। और हंड्रेड एंड टेन परसेंट कंफर्म कि कल वाले क्लास में हम लोग पीवाईक्यू देख लेंगे, ठीक है। ऑलरेडी तीन पार्ट देख चुके हैं। तीन पार्ट कहने का मतलब फोर्टी सिक्स क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, इसका मतलब फोर्टी सिक्स क्वेश्चन ऑलरेडी देख चुके हैं। अगले क्लास में इसको समाप्त करेंगे, कुछ क्वेश्चन जो रह गए हैं उनको समाप्त करेंगे और तुरंत उसके उसके बाद क्या करेंगे, तुरंत उसके बाद हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाएंगे जो सीयूईटी या सीयूसीटी में पूछा गया है पहले, ठीक है भैया। चलें तो चलिए आप लोग पढ़ते रहिए गणित और साथ में रीजनिंग, मैथ्स और रीजनिंग साथ में लगाते रहिए और वापस से फिर से कल मिलिए इसी टॉपिक के साथ, इसी चैनल पे, इसी समय में। चलिए फिर बाय बाय सभी को, खुश रहिए, मजा करते रहिए।